नमस्कार बाईयो जैगो माता, जैगो पाग, आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल पे आप देख रहे हैं ये वीडियो नारी गाय का, नारी गाय के शेत्र का और नारी गाये रखने वाले के किशान का जीवन कैसा होता है वह कैसा जीवन यापन करता है इस वीडियो में आपको बहुत आनन्द आएगा उनके घर का भी भ्रमण कराऊंगा और उनके सारी विवश्थाएं किस तरह से वो गाये को रखते है कितना प्रेम है इन लोगों के मन में इतना गाय के परती नारी गाय के परती प्रेम है कि वो किसी भी कंडिशन में इस गोमाता को बेचना तक मनजूर नहीं करते है मतलब इतना प्रेम से पचास गाय चालिस गाय एक एक घर में रखते है दूद की रेट कम मिलती है फिर भी सेवा करते है यह एक इशान है बल्दरा के पास में गाउं है उनके घर का दर्शे है बिल्कुल जो नेचुरल एन्वार्मेंट है इस माहौल में है यह इनका चोटा सा घर है उसके बाद में जो यह बाड़ा बंदी करके जो नारी गाय के लिए नोने बनाया हुआ शेत्र है एक चीज देखी दोस्तों नारी गाय एग्रेशिव थोड़ी कम होती है अपेक्षाकरत बाकी नसलों के और बहुत ही सुन्दे इतने बड़े सींग और डर होने के बावजूद भी ये गाय मतलब बड़ी शान्त और बिलकुल प्रेम भाव से भरी होती है ये आप देख सकते हैं बहुती प्यारा परिवार और इस परिवार ने बहुती मान मनुहर किया हमारा बिलकुल और पूरा घर ही आस्तान के कल्चर में मैंने देखाए कि पूरा परिवार ही गाय की सेवा में लगा रहता है और रात को भी उठ उठ के गायों का ध्यान रखना, देखना पूरा ख्याल रखना सारी चीजों में पूरा परिवार लगा रहता है आप जो कम से कम लागत में किसान किस तरह से फैंशिंग करके जो लोकल से 6 तक इनका फैट आता है और दूद की मात्रा भी लगबग साड़े 3-4 लिटर तो एक टाइम का दूद मिली जाता है पर कुछ गायों में 5 लिटर भी किसान की सेवा के अंदर दूद मिल जाता है पर इस ताप से फैट की मात्रा देके तो सबसे आदा फैट में दूद की गाया है यह और यह पहाड़ी भी सीधा चड़ जाती है मतलब इस गाय को पहाड़ों पे चड़ने में भी कोई परिशानी नहीं होती है बहुत ही सुंदर आप देख सकते हैं जो यह दो गाया खड़ी है दोनों अलग अलग पैटन में है एक तो सींग घूम के उपर की तरफ भाग की तरफ मुड़ गए एक सीधे मुड़ गए तो यह दोनों पैटन बड़े फैमस है नारी के अंदर वो जब से रिश्टर्ड हुई है तो नारी गाया को अपने एमधाबाद से अपने गाउं तक यह चराने के लिए इतनी गाया हो जाती है तो विवस्ता होती नहीं है तो आट आट नोनों महीने यह बाहर रहते है कोई गुजरात को चले जाते है कुछ दिल्ली को चले जाते है कुछ हर्याना को चले जाते है तो मद्य पर्देश में भी जाते है और पहाडों में भी चले जाते है तो इन गायों की शेवा के लिए पूरा जीवन समर्पित कर दिया है तो इन्होंने बताया कि 9 दिन भूके रेके भी सिर्फ चने हाथ में होते थे और वो खाते खाते भी ये मतलब गायों को बरसात में यहां तक लेकर आते थे अब भी जिसे चारा लेने जाते थे तो रात को चले जाते है तो दूसरे दौपर तक चारा काट गे उस तरब से दूदू बार खाना नहीं खाके भी सेवा में लगे रहते है तो ऐसे गोबगतों को नमन है ऐसे नारी की गोश्यवकों को नमन है वास्तमें दोस्तों एक अबुद्पूर्व शेवा इन किसानों के द्वारा हो रही है जो आत्मिता इन परिवारों की मुझे मिली है देखने को बहुत ही जवादस थी और जो बुजूर्ग महिला की इनकी जो सेवा भावना थी और जिस तरह से इनोंने गायों का वर्णन किया मुझे बहुत सुन्दा अन्यरो आप देख रहे हैं और माता जी बता रही है कि लगबग मतलब इनकी सेवा में कितना दूर होता ब onlar अनाने और फिर इनको लगा कि हम गाय को ल Kenya को लेने के लिए हैं पर ऐसा नहीं था तो यह नहीं देते है तो वे जो अब सकति किस दो कि ना नाने गड़ा है एक गढ़ा ड़ में इस तक मुझा नाय है तो आपने गाये अशी गाये और वह भी चुजरात में रहती है अभी बारिश आए तो अभी सर गर आने वाली है अभी यह आएंगी वो आएंगी तो आपको जल्दी से में पता कर दोंगा बले वार्स्टॉप और कैसे भी आपको मैं कॉंटेक करूंगा वो के नसल रागो ते आपको नाइरी हम वो अऱ मोडी नी पत्सन्करते आपक नाइरी काये हम पत्सन्करते वो वो दूर में रहती है बेसके जैसे उसके स्यवा जैसे ब्ढ़ जैसे जैसे गाय शाथ अज आठ गी अज बहु आपको जीते है वह गैं एक राए ज पास न करे चाहा है ने जिए इन बिल्कुल जो नेचुरल बाड हमारे यहां पे करते हैं विवस्तित करते हैं पतली भी होती है और बीच में थोड़े बबूल और इनका उपयोग करके यह बाड बंदी भी हमारे यहां पे की जाती है आप सभी मित्रों से निवेदन रहेगा कि बहुत सारे मित्र जब वीडिय आप सभी की तरफ से नमन है जैगो माता जैगो पाल आप सभी दोस्तों करसने इसी प्रखार रहे जैगो